इसकर दोस्तो मैं आज बात करने जा रहा हूँ फोटो पेपर, बॉर्ण पेपर और नॉर्मल पेपर के बारे में नॉर्मल पेपर नॉर्मल प्रिंटिंग के लिए यूज होता है जो कि आप नॉर्मल आप रेजुम अगर आप प्रिंट करेंगे या किसी चीज को print करके documentation या project को print करेंगे ये bond paper letter drafting के लिए होता है या किसी important documents के लिए hook किया जाता है bond paper का इस्तमाली इसका paper थोड़ा मोटा होता है बट normal paper के अलावा इसका भी रूपरंग same होता है देख लीजिए ये देखें ये देखें इसके साथ आता है photo paper थी इस तरह जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ photo print करने के लिए image print करने के लिए ही किया जाता है इसका काम ये बहुत ही मोटा होता है और hard होता है इसको use करना बहुत ही अच्छता है ये मेरा photo example आप देख सकते है मेरी वीडियो कैसी लगी इस वीडियो को share like and subscribe जरूर कीजेगा thank you very much जाहिंद